जैसे ही माल्दीव का नाम आप सभी सुनते हैं आप सभी के दिमाग में वो कौन सी तस्वीर है जो सबसे पहले आएगी इससे पहले के मैं आपको बताओ कि पिशले तीन दिन में क्या कुछ होए सबसे पहले प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के लक्ष दीब दौरे की वह तस्वीरे आपको दिछा रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जो है लक्षदीप की खुबसूरती को किस तरीके से दिखा रहे हैं चाहे नीले समंदर की बात करें हर्याली की बात करें नेचर की बात करें जो कामनेस वहां पर है जो शांती वहां पर है उसकी बात करते हुई यहां पर प्रधान मंत्री न पर एक आपती जनक टिपनी कर दी इतना ही नहीं मौल्दीव के टूरिजम और भारत के टूरिजम को जो है डिफ्रेंसियेशन करने की कोशिश की गई जिसके बाद कई सवाल जो है वो लगातार खड़े खुए लेकिन इस पर राजनिती भी देश के अंदर जो है जमकर की गई हालकि कुछ ऐसे नेता है जो विपक्ष के जरूर है लेकिन जब भारत की बात सामने आई तो वो किस तरीके से भारत के साथ खड़े कोई नजर आए लेकिन इन सब के बीच में आपको एक बहुत चौकाने वाली बात में आपको बताती हूँ देखिए लक्षदीप का नाम जो है जरूर हर किसी ने सुना होगा लेकिन क्या आप यह जानते हैं कि पिछले 20 सालों में लक्षदीप को गुगल पर इतना नहीं सर्च किया गया था जितना दो जनवरी के बात किया गया है दो जनवरी वो तारीक जिसकी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जब प्रधान खान अक्षे कुमार सुरेश रहना यहां तक कि भारते जनता पार्टी के जो तमाम बड़े नेता हैं वो भी अभी यह कह रहे हैं कि अब हम जो हैं वो मौल्दीव नहीं अब हम जाएंगे लक्षदीप हाला कि से हैश्टाग बॉयकॉट मौल्दीव जो ट्रेंड होने लग लेकिन अब हम वो कैंसल करा रहें क्योंकि भारत का अपमान किसी भी तरीके से नहीं सहेगा हिंदुस्तान और सबसे बड़ी बात कि है कि देखें कुछ लोग साफ तौर पर यह कहते हुए नजर आरे कि आने वाले समय में भी अब हम जो हैं वो लक्षदीप जाएंगे ना क मौदीव काकड़ा यह कहता है कि सबसे जादा भारतिय जो है वो पिछले साल मौदीव गए थे यानि कि धाई लाक से जादा लोग एक बार पिर से मैं आपको यह तस्वीर दिखाती हूं कि देखें प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जब लक्षदी पहुचे तो कितनी खू बढ़ी